नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Madhya Pradesh के Sidhi जिले की राजनीति के बारे में और Sidhi जिले के विधानसभा क्षेत्र के बारे में। Madhya Pradesh की Sidhi जिले ने राष्ट्रीय स्तर का नेता दिया है। आज भी यहाँ से कई बड़े ऐसे नेता हैं जो देश की राजनीति में, प्रदेश की राजनीति में सक्रिय रूप से अपनी भूमिका निभा रहे हैं। करीब 25 लाख की आबादी वाले Sidhi जिले में कुल चार विधानसभा सीट हैं और यहाँ पर सात तहसील, 400 ग्राम पंचायत, पांच जनपद पंचायत, तेरह पुलिस स्टेशन एवं एक लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र है। दोस्तों, Sidhi जिले की जनसंख्या का घनत्व 232 वर्ग किलोमीटर का है, यानी कि 232 लोग एक वर्ग किलोमीटर के एरिया में रहता है। प्रेजेंट में Sidhi लोकसभा से श्रीमती riti pathak जी लोकसभा की सदस्य हैं, सांसद हैं, जो कि 2014 से लगातार दूसरी बार Sidhi जिले से सांसद हैं। दोस्तों, Sidhi जिले में चार विधानसभा क्षेत्र हैं, Sidhi, चुरहट, धौहनी और सिंघावल। साल 2018 के चुनाव में Sidhi से केदारनाथ शुक्ल, चुरहट से सरदेंदु तिवारी, सिंघावल से कमलेश्वर पटेल और धौहनी से कुंवर सिंह टेकाम विधानसभा पहुंचे। जनता ने इनको चुना और विधायक बनाया। दोस्तों, इन चारों विधानसभा सीट्स का मैं एक एक करके सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, अपलोड करूंगा, तो आप लोग चैनल fine dose से जुड़े रहिए ताकि आप लोगों को इन वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अगर आप लोगों ने चैनल fine dose को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द लाल वाली बटन को दबा के इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, Madhya Pradesh के Sidhi जिले की राजनीति बहुत ही अकल्पनीय है। यहाँ के सर्वे रिपोर्ट्स, यहाँ के रुझान चुनाव के टाइम में कभी भी सटीक नहीं बैठते हैं। Sidhi जिले में आज भी शिक्षा दर काफी कम है। यह एक आदिवासी बहुसंख्यक जिला है और यह देश के अति पिछड़े जिलों की सूची में आता है। दोस्तों, Sidhi जिले में जाति पात की राजनीति तो है लेकिन बहुत कम है, क्योंकि यहाँ की जनता विकास चाहती है हमेशा, जो कि एक पिछड़ेपन का स्टैंप लगा हुआ, ठप्पा लगा हुआ, उसको मिटाना चाहती है और डेवलप करना चाहती है। जिन्होंने भी यहाँ विकास करने में, करवाने में थोड़ी सी भी मदद की है, जनता ने उन्हें दोबारा अवश्य मौका दिया है और उन्हें विधानसभा, लोकसभा भेजा है। जैसे कि सांसद riti pathak, लोगों ने उन्हें खूब पसंद किया है, उनके मिलनसार स्वभाव। साथियों, Sidhi जिले में कुल 18 लाख के आसपास वोटर्स हैं, मतदाता हैं, जिनमें 12% अनुसूचित जाति, 35% अनुसूचित जनजाति, बचे हुए 55% में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और अन्य कैटेगरी के लोग आते हैं। Sidhi जिले में हिंदू बहुतायत मात्रा में हैं, छियानवे परसेंट हिंदू, तीन परसेंट मुसलमान और एक परसेंट में बाकी सब सिख, ईसाई वगैरह। साक्षरता दर 66 छाछठ परसेंट की है। Sidhi जिले का सारा राजनीतिक खेल ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, बनिया तीनों के बीच में ही चलता है और यहाँ पर मोस्टली यही लोग राजनीति करते हैं और अपनी राजनीति चमकाते हैं।
हम लोग इंसान हैं, राजनीति करने नहीं आए हैं।
इन्हीं लोगों के बीच में आपसी प्रतिस्पर्धा रहती है और जिससे जो लोग भी इन पिछड़े आदिवासी लोगों का वोट हासिल कर लेते हैं वही चुनाव में विजयी होते हैं। तो एक समय था कि राजनीति के दिग्गज, राजनीति कांग्रेस पार्टी के चाणक्य कहे जाने वाले अर्जुन सिंह, जो कि चुरहट विधानसभा क्षेत्र से आते हैं, उन्होंने ये साबित किया था कि राजनीति जाति पाति से कहीं ज़्यादा उठ के की जाती है। सबसे ज़्यादा उस जमाने में उनको ब्राह्मणों का वोट हासिल होता था, मिलता था, बल्कि बहुत सारे क्षत्रिय समाज के लोग भी उनके विरोध में रहते थे, अपोजिट रहते थे, होते थे। कभी भी अर्जुन सिंह के पास कोई भी ब्राह्मण समुदाय का लोग जाता था या अन्य किसी समुदाय, वो फर्स्ट प्रेफरेंस उसे ही देते थे, उसका काम करवाते थे, उससे मिलते थे, जुलते थे। तो उन्होंने जाति पाति को कभी बीच में आने नहीं दिया है। लेकिन अब आज के, हालांकि कुछ ऐसा ही उनके पुत्र ajaysinghrahul भैया भी ऐसा ही कर रहे हैं, वो भी सक्रिय भूमिका में रहते हैं जिले की राजनीति में, प्रदेश की राजनीति में, लेकिन सर्कमस्टेंसेस कुछ ऐसे बन जाते हैं कि वो चुनाव निकाल नहीं पाए अभी 2014 2018 में। दोस्तों अगला जो वीडियो आएगा वो सेपरेट करके Sidhi जिले के चार विधानसभा क्षेत्रों के बारे में एक एक्सप्लेन करूंगा। आप लोग चैनल fine dose से जुड़े रहिए, चैनल fine dose को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिए ताकि जब मैं वीडियो अपलोड करूं तो आप तक सूचना पहुंच जाए। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।